Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज हम बात करेंगे ज़मीन कब्जा Registry और सर्वे में सुधार। लोगों के साथ आजकल ये आम समस्या होती है कि कोई व्यक्ति संपत्ति पर कब्जा करके बैठा है, लेकिन संपत्ति का मालिक तो कोई और है। कई व्यक्ति फर्जी दस्तावेज भी बना लेते हैं और ज़मीन के सर्वे भी किसी और व्यक्ति के नाम हैं। ये समस्याएं लोगों के साथ होती हैं। ऐसे में अगर आप एक वकील की सलाह लेने जाते हैं तो वकील टाइटल सूट डालने की सलाह देते हैं कि टाइटल सूट डालकर आप अपना मालिकाना हक पा सकते हैं। जैसे कि संपत्ति का टाइटल आपके पास है लेकिन वो संपत्ति आपके पास नहीं है, तो आप टाइटल सूट करके भी संपत्ति को हासिल कर सकते हैं। इसे आप मालिकाना हक प्राप्त कर सकते हैं। अगर किसी अन्य व्यक्ति ने आपकी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है और सर्वे में भी उसी व्यक्ति का नाम है, तो जब भी आपको इसकी जानकारी मिलती है तभी आपको कोर्ट में जाकर सिविल सूट फाइल करना है। सिविल सूट में तीन साल, पाँच साल या फिर सात साल का समय लग सकता है। आपको Registry या कब्जा ज़मीन संबंधी विवाद है तो आपके पास उसके कागजात होने चाहिए। अगर आपके पास उसके कागजात हैं तो आप अपनी संपत्ति को आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।